ग्यारा प्रोटॉन ग्यारा इलेक्ट्रॉन बाहर कितने दो दो के बाद कितने आच वन टू थ्री फोर फाइज सेवन दो और आठ होगे दस और लास्ट में कितने जितने बचेंगे बचेंगे वन आपको पता है कि सोडियम को जैसे ही क्लोरीन दिखती है अपकी बाशा में अपना दिल दे बचता है फिक रहाद मेज़ये है मैं इसको इलेक्ट्राव दे बैठा है इसने एक उलेक्ट्रॉन दे दिया आप मुझे बढ़ए consultants कितने बचेंगे बिस बठ प्रोटावी वी कितने अकॉल रियारा तो बतायीं सब्सक्रावीCor उआर्म एस So proton is the responsible for the atomic number Okay So atomic number denoted by Z It is equal to the number of proton In the nucleus of an atom Modern periodic table Very important Modern periodic table में जल्दी से मुझे गिन करके बताईए कितने vertical column है 18 Very good So these are vertical column को क्या मोलते है Very good These are called groups Okay And how many rows are there 7 These are called Yes Okay So total there are 18 cross 7 18 groups and 7 periods Okay Okay Elements in a group have balanced electron Very important बच्चों अब आपको बहुत अच्छी जानकारी मिल रही है आप देखिए Sodium के outer shell में कितने electron है One अब आप देखिए जो sodium बैठा होगा वो one number के group में बैठा होगा बैठा है कि नहीं बैठा समझ गए मैं आपको बता रहा हूँ Magnesium का electronic number होता है 12 12 तो Magnesium के outer shell में कितने electron होगे 2 अब आप देखिए Magnesium कौन से number के group में बैठा है 2 इससे क्या पता चल रहा है इससे पता ये चल रहा है कि जिसके पास जितने valence electron है वो उस number के group में बैठा है आईवार समझ में ना ओके कम तो देखिए elements in a group have valence electron elements in a group have valence electron ओके next number of shells increase when we go down to the group very important जब आप group में नीचे जाएंगे तो number of shells बढ़ती जाएंगी सुनिया बच्चो आप एक मिनटे इक मिनटे इक मिनटे आप ऐसे लिखे मैं आपके पास कुछ element लिख रहा हूँ मैं second number of period के element लिख रहा हूँ आप element trace करिएगा lithium berry area फिरस्के बगद बड़ा सा gap मिल गया होगा आपको फिर boron and then carbon then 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 okay अब आपके समझने का वक आचुगा है आएए देखे बचो ये हमारे पास lithium है electron है three इसके पास है चार इसके पास है ताप छे साथ आठ नौ तस देखें क्या समझाना चाहा हूँ आपको आप lithium का structure बनाएगे भाई तीन है तो पहले तो दो चले जाएगे अब आप में कितने अब आप तो अच्छे से जानते बच्चो इस शेल की capability कितने एलेक्रों की है इस शेल की total capability कितने की है तो बताओ इस element को ये शेल समाल लेगी इस सार इसको समाल लेगी इस सार इसको भी समाल लेगी कहां तक समाल लेगी नियोन तक कहां तक समाल लेगी? नियोन का अगला एलेमेंट होता है सोडियम, 11 एलेक्टरॉन बताइए वो एलेक्टरॉन इसी में आके ठुस जाएगा या बाहर जाएगा? इसको बाहर जाएगा, कैसे चला जाएगा इसमें या? अचा एट है ना एट एलेक्टरॉन होती ही ना एट एलेक्टरॉन के बाद दो, आठ, आठ के बाद अठारा समझ गये ना? तो वो एलेक्टरॉन बाहर जाएगा की इसमें आजाएगा? बाहर जाएगा मतलब आख इसके बाद नमबर ऑफ शेल बढ़ जाएगी कि वही रहेगी बढ़ जाएगी और आप देखिए वो इलेक्ट्राउम तुरंथ अगले अगले रो में आ रहा है यहाँ पे आता है सोडियम सोडियम 11 आगया समझ में अब मुझे लॉजिक दे सकते हैं जैसे आप पिरियड चेंज करते हैं वैसे नमबर ऑफ शेल बढ़ जाती है कि घड़ जाती है वेरी एक्जैक्टली बिल्कुल सही जैसे आप पिरियड चेंज करेंगे अगर आप एक ही पिरियड में मूब करोगे अगर आप एक ही पिरियड में मूब करोगे इसका मतलब आप उसी शेल में लेक्ट्रॉन बहर रहे हो बट आप अगर नीचे आ गए नेक्स पिरियड सुरू हो गया थर्ड पिरियड तो एक नई शेल बढ़ जाएगी कि नहीं बढ़ेगी अगर आप फोर्थ पिरियड में अगे तो क्या होगा एक और शेल बढ़ जाएगी अगर आप फिफ्ट पिरियड में आगे तो क्या होगा एक और शेल बढ़ जाएगी तो अक्षे बताएगा अक्षे क्या समझ में आ रहा है पिरियड में नीचे आने पर पिरियड में नीचे आने पर शेल बढ़ रहीं कि On going downward in a group किसी group में नीचे जाने पर अब जब group में नीचे जाओगे तो period तो change होगा ही किसी group में नीचे जाने पर atom का size क्या होगा increase करेगा लेकिए on going downward in a group atomic size will be increasing on going downward in a group atomic size will increasing अगर आप किसी group में उपर से नीचे जा रहे हो तो atomic size increase करेगा आई बात समझ में, चलो next question बताएगा अपने को सात्विक, सात्विक ये बताओ जब तुम ग्रुप में नीचे जा रहे हो तो atomic size, your atomic size is increasing, now tell me what about the atomic radius does the atomic radius will be increased or it will decrease, increase, very simple, when atomic size is continuously increasing, this means atomic radius will be also increasing, आई बात समझ में ना, so you can write, atomic radius is also increasing atomic radius is also increasing okay, atomic radius is also increasing atomic radius is also increasing, clear atomic size increase कर गया, atomic radius increase कर गया, now come to the third thing when you coming downwards in a group when you coming downwards in a group you see what is happening here size is continuously increasing intelligent question for intelligent why, now you tell me Ankit when the size is increasing the last electron the name of the last electron existing in the shell what is the name of last electron okay the name of last electron it is called valence electron that is called valence electron okay reactivity reactivity of the atom reactivity of the atom depend on the which of electron ये बताएगा reactivity of protagia reactivity of the atom depend on which electron inner electron or valence electron valence electron yes reactivity depend on the valence electron now tell me when you coming downward in the group reactivity of the atom will increase or decrease increase very good answer reactivity of the atom will increase now tell me why the reactivity will increase because last cell comes electron what neo 사𝘟 reactivity increase करेगी ब설िएअएगी बताएगी last cell मैं कमिलेक्टरण होने क्ये-ळग्टरण थो पहले क्येक्टरण मैं तेडी का आप पर कंट्रोल कम होता जाएगा पहले बेटा पास में रहता था तो सारी बाते मान लेता था अब बेटा दूर चला गया तो और कम मान रहा है बेटा इंदार में रहने लगा बेटा रात को घुम रहा है पाहिक में बच्चे की रेक्टिविटी बढ़ रही की पासिवेश्ट चैनल चैनल तेड़ बेटा शाय बेटाइगा तो इसको आप कोई बुरा अजमी आकर के बुलेगा चलेगा मेरे सांग भोलेगा पापा ममी तो देखनी रहे चलनी का लेटेगा okay so that is the that is the reason on going downward atomic size increases atomic radius increases and reactivity increases now next question okay this question is a stupid question so it is going to imagine imagine tell me no no for this at the day of it sonam gupta I don't know why I am not here listen listen yes come to the topic again boys when I see the right answer is a good question so it is a good question so now tell me on going to the reactivity is what surplus your brain is increasing or increasing I request you family do not answer increasing on going downward the reactivity is increasing now my question is on going downward the stability is decreasing very good class for Ivanshu okay on going downward when reactivity is increasing so it is the stability will decreasing stability will so jitna joe jitna reactive ho ga wo utna come stable ho ga understood so reactivity to increase kar rahi hai but stability decrease kar rahi hai okay okay there are so many things we have discussed out here come to the topic again elements in a group have balanced electron number of shell increases as we go down this group underline you don't have the sheet okay elements in a period have same number of shell now tell me next thing yeah you have seen when you moving in a same period when you moving in a same period stay well when you when you moving in a same period then what happening numbers of shells are increasing decreasing or remain same remains very good answer remain same make the underline when you moving in a period so when you moving in a period so when you moving in a period the number of shell remains same the number of shell remains same now next intelligent question to kushal kushal now tell me when you moving in a period from left to right you have seen when you moving from top to the bottom the continuously the atomic sizes increases but when you moving from left to right the atomic size will be increases or it will be decreases kushal I want your opinion huh no it is wrong atomic size will be decreases the atom is continuously contract security okay the atom will be continuously contract now the reason why the atom will be continuously contract the student you have seen that from when you going from here to here the shell number of shell remains same the number of shell remains same जैसे आपका atomic number increase करेगा वैसे आपका proton number भी increase कर जाएगा तो proton एक ही जगे पे बढ़ते जा रहे हैं तो proton का power मजबूत होता जाएगा कि कम होता जाएगा मजबूत होता जाएगा तो वो बाहर की shell को खीचना सुरू कर देगा क्योंकि बच्चा वहीं पे समझ गया ना बच्चा वहीं पे समझ में आ गया क्या अरे दूर का हो रहा है शेम शेल ना शेल तो सेम है अगर जबूत है अगर जबूत है understood समझ में आ गया so write down underline element in the same period have same number of shell and make it a point in your coffee when we moving in a same period when we moving in a same period left to right in a same period left to right when we moving in a same period left to right then left to right when you moving from left to right then atomic size will be what then atomic size will be decreases atomic size will be decreases then atomic size will be decreases now one more question atomic size will be decreases you see when you moving in a period when you moving in a period there is a common tendency is there every element is proceeding to become a noble gas noble gas okay helium, neon, argon krypton, xenon, radon a noble few noble gases are there you can see at the 18th group 18th group in your period table I write the name of the element helium, neon, argon krypton, xenon, radon these are the noble gases what I am saying radon, xenon oh that is new thing you see when you moving from left to right important part when you moving from left to right her element ja karke finally noble gas mein badal jata hai noble gas is a matter or non-matter non-matter all gases are non-matter now tell me Rahul when you moving from left to right when you moving from left to right in a period non-metallic character continuously increasing or continuously decreasing continuously increasing very important writing your copy moving from left to right in a period moving from left to right in a period non-metallic character is increasing left to right in a period non-metallic character is increasing non-metallic character is increasing when we moving from left to right in a period non-metallic character is continuously increasing non-metallic character is increasing next question Akshay you have seen that on moving from left to right the non-metallic character is increasing now on moving from left to right the metallic character will be decreasing correct when non-metallic is increasing metallic character will be decreasing correct very good ok now one more question Akshay when you moving from top to the bottom when you moving in a group from top to the bottom metallic character will be what very good increasing when you moving from top to the bottom metallic character will be increasing you can ask a question sir why the metallic character will be increasing when we move from top to the bottom why because when you moving from top to the bottom continuously the valence cell get very far away from the nucleus and finally it have a tendency to to lease to lose its shell और जो इलेक्ट्रों त्याग दे जो इलेक्ट्रों छोड़ दे वो ही तो metal होता है हाँ या ना तो आप देखेंगे इलेक्ट्रों लेने वाले तो non-metal होते हैं इसलिए सारे non-metal right side पेठे हुए हैं और सारे metal नीचे पेठे हुए हैं so when you coming from top to the bottom top to the bottom metallic character will be increases write in your copy when we moving from top to the bottom metallic character will be increases when we move from top to the bottom yes लिकाश very good when you move from top to the bottom metallic character will be increases these all are written in your book also okay metallic character increases next thing one more question सात्विक लोदी now from सरभ जीट when you moving from top to the bottom the non-metallic character increases or decreases decreases correct अकर metallic character नीचे जाने पे बढ़ेगा तो non-metallic क्या होगा घटेगा okay because नीचे कोई non-metal बनना नहीं चाहता है so non-metallic character is decreases okay I feel this is sufficient for today thank you for the class okay thank you for the class